मेरा नाम मुही निशात है, Girls Islamic Organization की मेंबर हूँ, यह Girls Islamic Organization जमाते इसलामी हिंग का एक शाख है, यहाँ पे हम DC को ममेरंडम देने आये थे, जो आप हाला देख रहे हैं मुल्क में, करनाटका में जो चल रहा है, उर्पी के एक छोटे से कॉले से शुरू होकर वो बढ़ते नाटका में इसका नजर आ रहा है, जो हिजाब का इशू लेकर उठे हैं, हम सब जानते हैं कि यह हिजाब का इशू यह पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी उडपी में कई बार हो चुका है, लेकिन इसमें पोलिस और गॉर्मेंट का बहुत ज्यादा बड़ा हाथ होत यह था और इसे उसी वक्त जब यह शुरू हुआ था, उसी वक्त एक कम्यूनिटी को जो ज्यादा पवर दिया गया था और एक कम्यूनिटी पे जो जुल्म हो रहा था, उसे रोकने की कोशिश करनी चाहिए थी, लेकिन जब यह हालात इतना बढ़ गया कि पूरे स्टेट पे आ गया और इंटरनाशनल लेवल के उपर तक भी यह न्यूस पहल चुकी है, अब फिर इस पे क्या है, अमन के बारे में बात की जा रही है, हम यहाँ यही बोलने के लिए आये हैं, कि यह जो हिंदू-मुसल्मान का जगडा शुरू हुआ है, यह हम सब जानते हैं, अव हिंदूस्तान है, यह इतने सालों से, इतने सदियों से जो डिफरेंट कल्चर को लेकर चल रहा है, इसको हम खायम रखेंगे, यह पूरे दुनिया में एक नमूना है हिंदूस्तान की अलग-अलग कल्चर होने के बावजूद भी वो एक साथ रहता था, कभी ऐसा कोई मसला यह हिजाब को लेकर इश्यू उठा है, आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि हिजाब एक नई चीज नहीं है, यह सदियों से जमाने से चलते आ रही है और यह हम पहले से भी पेहनते आ रहे हैं, तो इसको अचानक से पॉइंट आउट करना, और ऐसके उपर बाचीत करन लोगों के दिलों में जो नफरत पैदा की जाए रही है इसको खतम किया जाए और सोसाइटी में माशरे में अमन को कायम किया जा आज जमाति इसलामी हिंदी की जानिप से हम लोगों ने कि इसी साथ को एक ममरांडम दिया मुल्क में जो हालात हिजाब को लेके चल रही है कि यह मसला ना सिर्फ मुल्क बलके इंटरनाशनल लेवल तक फैल गया है एक छोटा मुखाम उड़िपी से यह मसला शुरू हुआ लेकिन हम देखते हैं कि खास तोर पर सियासी पार्टियों के जो जिम्मेदारान हैं वो अपने सियासी मुफात के लिए मामले को इस तरीखे से उसको उठाया कि यह दीनी मसले के मुखाबले में एक हिंदू मुस्लिम का एक मसला बन गया और हाल में जो मंडिया की एक लड़की का वाकिया हुआ तो उसको भी इस तरीखे से पबलिसिटी दी गई और यह मसला जो हिंदू मुस्लिम का मसला बनाया जा रहा है हम यह चाहते हैं कि असल में यह हिंदू मुस्लिम का मसला नहीं है यह हमारे मुल्क में हमारे आईिन के तहित जो इकतियारात दिये गए हैं उन इकतियारात के तहित इसलाम के जो अहकमात हैं उन पी हमें आमल करने की पूरी पूरी आज़दी है और इकतियार है उन इक्तियार के तहट हम सदियों से इसलामी अहकमात के उपर अमल करते आ रहे हैं लेकिन पिछले कुछ दिनों से कुछ सालों से माहौल ऐसा पैदा किया जा रहा है कि जो आईनी इक्तियारात है उन्हें दबोचने की कोशिशें की जा रही है खुसूसन हिजाब को लेकर हमारे मुलक में हलांके इंटरनेशनल लेवल पर बहुत पहले सी चीज़ें चल रहे थे छोटे मोटे लेकिन आज हमारे मुलक में एक बड़ा इश्यू जो है यह बन गया है जबके ना सिर्फ मुसल्मान क्रिश्यनों को देखे आप वो भी जो है अपने स्कारफ पहनते हैं और मारवाडी खौम को देखिए वो भी अपने दुपटे सरों पे डालते हैं और सर के नीजे भी जो है चेहरों पे दुपटे उनके आते हैं तो यह एक रिवाज है एक कल्चर है और सिक्ष मिरादरी है वो लोग जहें पहिंते हैं अपने मजहब के तहट तो खवातीन को सर्च ढ़ाकने के हिजाब करने के अल्ला ताला ने खुरान में हुकम दिया है हिजाब इस मैराइड हिजाब इस मैराइड